Students, Today we will read about History, 7th Class History, 1st Chapter, What, Where, How and When अर्थार, क्या, कब, कहां और कैसे आपके मन में भी किसी भी कारण को जानने के लिए मन में विचार उठते ही हैं कि काम कब हुआ, कैसे हुआ, कहां हुआ उसी तरह से हमारा पास्ट के बारे में भी हमारी ये क्वेरीज रहती हैं कि मनुष्य का कहां से आया, कैसे आया, कैसे रहन से था, उसका क्या करता था वो इस तरह की क्योरीज हम हिस्ट्री में पढ़ेंगे लेट्स स्टूडेंट्स रसीदाज क्वेश्चन रसीदा प्रेशन करती है रसीदा सेट रेडिंग दे न्यूज पेपर सड़नली हर आइज पैल ओने स्माल हेडलाइन वन हंडर येर अगो रसीदा बैठी अख़बार पढ़ रही थी अचानक उसकी निगाह एक सुर्खी पर पढ़ी सो साल पहले वह सोचने लगी कि यह है कोई कैसे जान सकता है कितने वर्षों पहले क्या हुआ था पैंडिंग आउट वाट हैपंड कैसे पता लगाएं येस्टरडे यू कुड लेसं टू दा रेडियो वाच टेलिवीजन रीड ए न्यूश्वेपर है जानने के लिए कल क्या हुआ था तुम रेडियो सुन सकते हो टेलिवीजन देख सकते हो या फिर अख़बार पढ़ सकते हो साथी जानने के लिए पिछले साल क्या हुआ था तुम किसी ऐसे व्यक्ति से बात कर सकते हो जिससे उस समय किसमरती हो लेकिन बहुत पहले क्या हुआ था यह कैसे जाना जा सकता है अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं पर्सन, स आर्टिस्ट, मुजिसियन्स सैंटिस्ट हम शिकारियों पसुपाल को, किसानों, सासों, व्यापारियों पुरो हितों, सिल्प करों, कलाकारों, संगीत कारों या फिर विग्यानिकों के जीवन के बारे में जानकर यांँ हासिल कर सकते हैं we can also find out about the games children played the stories they heard the place they saw the song they sang यह नहीं हम पता कर सकते हैं कि उसमें बच्चे कौन-कौन से खेल खेलते थे कौन सी कहानिया सुना करते थे कौन से नाटक देखा करते थे या फिर कौन-कौन से गीत गाते थे वेर देट पीपल लिव लोग कहां रहते थे पाइंट रिवर नर्मदा उन मैप पेज 1, पेज 2 पीपल है वे लिव लिव अलोंग बैंक उफ इस रिवर पर सेवरल हंडर्ड थाउजंद यर कई लाख वर्स पहले लोग इस नदी के तट पर रहा करते थे यहां रहने वाले आरंबिक लोगों में कुछ कुसल संग्राह करने वाले थे जो आसपास की जंगलों की विशाल संपदा से परिचित थे वे अपने भुजन के लिए जड पल जंगल के अन्य उतपादों का यहां से संग्राह कलेक्शन करते थे वे जानवरों का भी शिकार करते थे यहां से लिए लिए तोमरों आवाओ शुलेमान और किर्थार हिल तो अर्थ वेस्ट